नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Capital TV Bihar और मैं आपके साथ Saroj Singh. देखिए, नीतीश सरकार ने विश्वास मत हासिल कर लिया, ये आप जानते हैं। एक सौ उनतीस वोटों से ये विश्वास मत नीतीश सरकार ने जीता है। लेकिन क्या ये जीत इतनी आसान थी? क्या इतनी आसानी से विश्वास मत हासिल हो गया नीतीश कुमार को, या इसके पीछे बहुत सारे पापड़ बेलने पड़े? तो परत दर परत ये कहानी खुलती जा रही है कि आखिर हुआ क्या, floor test से पहले की कहानी क्या है, क्या है रोमांच, क्या थी पाला बदल की तैयारी और कैसे हुआ इसका भंडाफोड़। तो आज के प्रोग्राम में हम विस्तार से यही आपको बताने जा रहे हैं। देखिए, बहुत दिन पहले ही हम आपको कहे थे कि बहुत सारे NDA विधायकों के घर में लालटेन जल रहा है, लालटेन की लौ तेज हो रही है उन विधायकों के घर में, और उसके बाद सरकार के भी कान खड़े हुए, नीतीश सरकार के बड़े-बड़े नेताओं के कान खड़े हुए कि क्या सही में लालटेन जल रहा है NDA के विधायकों के घरों में, भाजपा विधायकों के घरों में, जेडीयू विधायकों के घरों में। पता चलाने की कोशिश की गई, छानबीन शुरू हुई और पता चलने लगा कि बात में सच्चाई है और हम लोग को सतर्क रहना होगा, नहीं तो फिर खेला होना तय है। तो बारह तारीख, बारह फरवरी Floor Test का दिन और उससे पहले तीन चार दिन की कहानी हम आपको बताने जा रहे हैं। देखिए, जो हफ्ता था वो सात से बारह तक वाला हफ्ता, वो काफ़ी क्रूशियल था NDA के लिए। इनपुट थी कि ये ऐसा हो रहा है, खबरें भी चल तमाम मीडिया में चल रही थी, दोनों तरफ से तोड़फोड़ की खबरें थी, लेकिन NDA के पाले में तोड़फोड़ ज़्यादा है, इसकी भी सटीक सूचना सरकार तक पहुंचने लगी। जो खुफिया एजेंसियां हैं वो भी सतर्क थी, उनका भी इनपुट यही बता रहा था कि खेला होने जा रहा है बारह तारीख को, सतर्क रहने की ज़रूरत है। देखिए, अमित शाह अपने हिसाब से सारी चीज़ों को वॉच कर रहे थे, लेकिन बिहार के जो नेता थे उनके, वो बार-बार उनको आश्वस्त कर रहे थे कि परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, हम बहुमत हासिल कर लेंगे, हमारी भी तैयारी है, अगर कुछ उधर से टूटेंगे तो कुछ हम इधर से तोड़ लेंगे, इसकी पूरी मुकम्मल तैयारी हम कर चुके हैं, तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। अमित शाह को उन लोगों ने एश्योर कर दिया था। लेकिन जब अपने इनपुट के माध्यम से अमित शाह को पता चला कि नहीं, कमज़ोर कड़ी है, कमज़ोर कड़ी है, तब अमित शाह सक्रिय हुए कि ना बाबा ना, अब तो कुछ करना ही होगा, नहीं तो बनी बनी सरकार उनकी चली जाएगी और लोकसभा में बिहार में भत पिट जाएगी NDA की।
तो इनपुट क्या था, अमित शाह क्यों चिंतित हो गए और नीतीश कुमार को उन्होंने क्यों फोन किया, हम आपको बता रहे हैं। देखिए, जो सूचना थी अलग-अलग माध्यमों से जो अमित शाह तक पहुंची वो यही थी कि छोटी मोटी टूट नहीं है, तेईस विधायक, 23 विधायक पाला बदलने की तैयारी में है। उसमें जेडीयू के ज़्यादा विधायक थे, बीजेपी के कम विधायक थे, लेकिन NDA के कुल विधायकों की संख्या तेईस थी। इसके अलावा जीतन राम मांझी जी को लेकर भी कहा जा रहा था कि वो भी हाँ ना में हैं, जैसी परिस्थिति होगी उस तरह का फैसला जीतन राम मांझी करेंगे। 10 तारीख के रात रात जैसे ही ये सारे इनपुट पहुंचने लगे अमित शाह के पास, अमित शाह की पूरी टीम एक्टिव हो गई कि नहीं, अब बिहार के नेताओं के भरोसे काम नहीं चलने वाला है, अब खुद अपनी पहल करनी पड़ेगी। देखिए, इस दरमियान नीतीश कुमार की बात हुई अमित शाह से। नीतीश कुमार का भी कहना था कि हाँ, टूट तो होने वाली है, ऐसी इनपुट है, लेकिन हम लोग भी सतर्क हैं, मैनेज कर लेंगे, आप देख सकते हैं तो आप भी देखिए। ये एक इशारा नीतीश कुमार ने किया दिल्ली में। उसके बाद अमित शाह की टीम सक्रिय हुई और ताबड़तोड़ खबर ली जाने लगी कि कौन से विधायक नेपाल में हैं, कौन कोलकाता में है, कौन झारखंड में है और कौन दिल्ली में है। तमाम खोजबीन शुरू हुई और बहुत ही सलीके से, बहुत ही तरीके से अमित शाह ने इस ऑपरेशन को अंजाम दिया और क्या नतीजा हुआ ये आप देख सकते हैं बारह तारीख के floor test में। चाहकर भी ये तोड़फोड़ नहीं हो सकी, ये पाला बदल नहीं हो सका। पहले स्ट्रेटजी यही थी कि अगर स्पीकर साहब बच जाएंगे तो तमाम विधायक जो है इधर आ जाएंगे और उसके बाद सरकार का गिरना तय है। लेकिन वो नौबत ही नहीं आई गई, वो नौबत ही नहीं आई और चेतन आनंद, नीलम देवी और प्रहलाद यादव जैसे ही इस खेमे में बैठ गए, उसके बाद सीन पूरी तरह से साफ हो गई। जो तो तैयारी जो थी तेईस विधायकों की पाला बदल की, वो देखते ही देखते रह गई और टाइटा फिस हो गई। देखिए, बहुत सारे विधायकों पर एफआईआर हुआ है। कुछ लोगों ने कहा कि मुझे दस करोड़ का ऑफर था कि आप दस करोड़ लीजिए, पाला बदल लीजिए। कुछ को मंत्री पद का प्रलोभन, कुछ को दूसरे चीज़ों का प्रलोभन। तो तमाम प्रलोभन, दावे और साजिशों के बीच ये कहानी खत्म हुई बारह तारीख को, जब एक सौ उनतीस वोट से नीतीश सरकार ने विश्वास मत जीता। लेकिन इसके पीछे जो कवायद थी, जो कोशिश थी अमित शाह की, वो काबिल तारीफ मानी जाती है और पटना और दिल्ली में बहुत चर्चा हो रही है। कहा जाता है कि नीतीश कुमार ने सम्राट चौधरी और विजय सिन्हा को भी डांट पिलाई कि आप लोग उस हिसाब से काम नहीं कर रहे हैं जिस हिसाब से विश्वास मत आसानी से जीता जा सकता है। आप लोग ओवर कॉन्फिडेंस में हैं, हमारे पास जो इनपुट है उसमें सरकार आपकी जा रही है, सरकार बच नहीं रही है आपकी।
इसके बाद फिर ये दोनों नेता भी एक्टिव हुए। नित्यानंद राय को मोर्चे पे लगाया गया। ये खबर हम आपको पहले बता चुके हैं कि जीतन राम मांझी के यहाँ नित्यानंद राय को भेजा गया था। सम्राट चौधरी एक्टिव हुए, विजय सिन्हा एक्टिव हुए कि नहीं, अब तो ऊपर से ही फरमान आ गया, तो अब सोने का क्या सवाल है, अब तो रथ जगह करना ही पड़ेगा। तो रथ जगह हुआ, दिल्ली में भी अमित शाह जागे, पटना में भी नीतीश कुमार जागे, विजय सिन्हा जाने, सम्राट चौधरी जागे, और ये जागने का ही फल है कि नीतीश सरकार आज बिहार में काम कर रही है। नहीं तो पासा तो करीब करीब पलट ही गया था, खेला तो करीब करीब हो ही गया था। तो तैयारी इस तरह से हुई कि खेल को बचाया गया और जो खिलाड़ी पैड पहनकर पेविलियन में बैठे हुए थे वो पैड पहनकर बैठे ही रह गए और बाजी NDA जीत के ले गई। विकेट उखड़ गया, स्टंप उखड़ गया, खेल खत्म हो गया और सरकार मुस्तैदी से बिहार में काम कर रही है। तो इस तरह की जो चीज़ें हुई उससे एक चीज़ की सबक NDA के नेताओं ने ली कि ओवर कॉन्फिडेंस में नहीं रहना है। जिस तरह का बारीक बहुमत है इस समय विधानसभा का, उसमें कुछ भी हो सकता है। इसलिए floor test तो हमने ज़रूर साबित कर दिया, लेकिन आगे के लिए भी हम लोगों को बहुत ही सतर्क रहना होगा, क्योंकि दिक्कत बहुत है। देखिए, एक फंडा ये भी आया था कि विधानसभा का चुनाव साथ साथ करा लिया जाए। ये प्रपोजल नीतीश कुमार के तरफ से ही है, अभी भी ये एग्जिस्ट कर रहा है। लेकिन भाजपा के बड़े नेताओं का कहना है कि अगर आप एक साथ चुनाव कराएंगे तो जो विधायक के प्रत्याशी होंगे या जो नेता लोग होंगे वो लोकसभा पर उनका ध्यान कम जाएगा और अपने चुनाव पर उनका ध्यान ज़्यादा रहेगा। तो हो सकता है कि एमपी का रिजल्ट गड़बड़ा भी सकता है। इसलिए अभी सब लोगों को सारा फोकस लोकसभा चुनाव के लिए ही देना है। एक बार जब हम लोकसभा चुनाव जीत जाते हैं बिहार से 40 की 40 सीटें जीत जाते हैं, फिर आप विधानसभा चुनाव जब कराइए ये आपकी मर्जी। फिलहाल इसको होल्ड पर रखिए, साथ साथ चुनाव कराना ठीक नहीं रहेगा। एक बार सरकार बन जाती है दिल्ली में, उसके बाद बैठ के बात हो जाएगी कि चुनाव कब कराना है। लेकिन जो ये पाला बदल की तैयारी हुई थी और जिस तरह का खतरा है, उसमें हमारे सोर्स यही बताते हैं कि चुनाव अब बिहार में पहले ही होना है, नियत समय पर नहीं होना है। चुनाव अर्ली होगा, कब होगा, मई के बाद ये कब होगा, ये तय करना है दोनों बड़े नेताओं को, अमित शाह को और नीतीश कुमार को। लेकिन इतना तय है, इस पर सहमति है कि चुनाव पहले ही कराया जाए, तभी इस तरह के पाला बदल, जोड़ तोड़ और हॉर्स राइडिंग वगैरह से बचा जाएगा, नहीं तो ये खतरा लगातार बना रहेगा। इसलिए ज़्यादा अच्छा है कि चुनाव करा लीजिए, एक अपार बहुमत से सरकार बिहार में हम लोग बनाते हैं, इसकी तैयारी है। लेकिन लोकसभा चुनाव के बाद फिलहाल साथ साथ चुनाव कराने का जो इरादा था, प्रस्ताव था, उसको ठंडे बस्ते में रखा गया है। लेकिन नीतीश कुमार चाहते हैं कि चुनाव साथ साथ ही हो जाए। देखिए अब इसमें क्या फैसला होता है। लेकिन 12 तारीख को नीतीश सरकार बाल बाल बची, ये तो आप कह सकते हैं। जो खुफिया इनपुट था और तरह तरह के इनपुट जो अमित शाह के पास पहुंचते हैं, उसने इस सरकार को बचाया और अमित शाह जो सुपर एक्टिव हुए उसने इस सरकार को जीवन दान दिया। बाकी बिहार के नेताओं ने तो अपना काम किया ही किया। तो इस सरकार सरकार बची है और सरकार चल रही है। आप देखते रहिए Capital TV Bihar. आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।